Jay Shah के साथ जब मैं साउथ अफ्रीका में मिला तो Jay Shah ने वादा किया कि एशिया कप के ओपनिंग मैच में मैं Pakistan आऊंगा और Jay Shah ने आगे से ये भी मुझे मतलब एक, एक दावत दी कि आप भी India में वर्ल्ड कप के मैचेस में आए। भूल की, लेकिन जब उसके बाद उनकी मीडिया के ऊपर से प्रेशर आया, उनके मुल्क में उनके ही लोगों ने उनको फिर उनकी टांगे खींची कि जी आप नहीं ट्रैवल करेंगे Pakistan, तो उन्होंने अपनी स्टेटमेंट वापस ले ली। सो अब कौन सच्चा है कौन झूठा है ये मुझे नहीं पता, because होता ऐसे ही है कि Pakistan की तरफ से स्टेटमेंट आती है और India की तरफ से स्टेटमेंट नहीं आती। सो जब तक दोनों मुल्कों की तरफ से स्टेटमेंट नहीं आती, आप और मैं कोई नहीं होते ये डिसाइड करने वाले कि कौन ठीक है और कौन गलत है, क्योंकि हमें एक तरफा बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि एक तरफा प्यार की। मिसबा के बारे में Zaka ashraf ने यह कहा कि मिसबा तो बड़ा बीबा बंदा है, बड़ा शरीफ बंदा है। मिसबा ने कहा है कि मैं Pakistan की खिदमत करना चाहता हूं, Pakistan ने मुझे बहुत दिया है, अब it's time to give something back to Pakistan. मेरी आदत नहीं है किसी की सैलरी यहां पे डिस्कस करना, जस्ट पॉइंट मैं थोड़ा सा जोड़ना चाह रहा हूं। उस टेन्योर में MisbahUlHaq की सैलरी पता है कितनी थी? बत्तीस लाख रुपया पाकिस्तानी रुपये। पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन या आप कह लें पीसीबी चेयरमैन Zaka ashraf ने इंटरव्यू दिया cricket pakistan को एक आधा दिन पहले, जिस इंटरव्यू का निचोड़ मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप कहां इतना लंबा इंटरव्यू देखेंगे। बड़ी अजीब अजीब बातें पीसीबी चेयरमैन Zaka ashraf ने कही और बड़ा एक कमजोर चेयरमैन सामने आया जो कि कंधे पे रख के बंदूक चलाना चाहता है किसी बड़े क्रिकेटर के, कि वो तो बच्चे की जिद की तरह एक चेयरमैन बन गए हैं, लेकिन जो डिसीजंस हैं वो किसी और से वो करवाएंगे। पता नहीं किसको दिखाने के लिए Zaka ashraf ने ये NajamSethi को हटा के फजूल में चेयरमैन बनने की अपनी जिद पूरी की है। MisbahUlHaq को सारे अख्तियार आहिस्ता आहिस्ता ये Cricket बोर्ड देता जा रहा है। मिसबा के बारे में Zaka ashraf ने यह कहा कि मिसबा तो बड़ा बीबा बंदा है, बड़ा शरीफ बंदा है। मिसबा ने कहा है कि मैं Pakistan की खिदमत करना चाहता हूं, Pakistan ने मुझे बहुत दिया है, अब it's time to give something back to Pakistan. ये वही MisbahUlHaq हैं जो एक नाकाम कोच थे। I love MisbahUlHaq as a batter, Pakistan के बेहतरीन टेस्ट के कप्तान हैं, उनकी बैटिंग में Pakistan के लिए बड़ी खिदमात हैं, लेकिन मैं दो चीजों को मिक्सअप नहीं करता। He was a failure as a coach, बल्कि मैं उनको कोच भी नहीं कह सकता क्योंकि वो कोच थे ही नहीं। कोच क्या होता है, जिन्होंने कोचिंग कोर्स की होती हैं वो पागल हैं, फुद्दू लोग हैं, बेवकूफ लोग हैं जो लेवल वन का कोर्स करते हैं, लेवल टू का कोर्स करते हैं, इंग्लैंड जाके पैसा लगा के लेवल थ्री का कोर्स करते हैं, वो पागल हैं जो डिग्रियां लेते हैं। और MisbahUlHaq को बगैर किसी ट्रेनिंग के, बगैर किसी कोचिंग एक्सपीरियंस के उस टाइम वसीम खान साहब ने चीफ सेलेक्टर बना दिया, कोच बना दिया, बाप बना दिया, मां बना दिया, कोई ऐसी डेजिग्नेशन नहीं छोड़ी जो मिसबा को नहीं दी। और उस वक्त मेरी आदत नहीं है किसी की सैलरी यहां पे डिस्कस करना, जस्ट पॉइंट मैं थोड़ा सा जोड़ना चाह रहा हूं। उस टेन्योर में MisbahUlHaq की सैलरी पता है कितनी थी?
बत्तीस लाख रुपया पाकिस्तानी रुपीस। वो मिसबाउल हक जिन्होंने गोरे कोचेस के बराबर सैलरी मांगी थी, बल्कि उनसे भी ज्यादा, वो मिसबाउल हक जिन्होंने अपने टेन्योर में आते साथ ही मिसबा मिसबा ने मिकी आर्थर वगैरह को फारिग कर दिया था और खुद आगे थे कि हम चार्ज संभालेंगे। अब वो मिसबाउल हक के हाथ में दोबारा Cricket कमेटी का डिसीजन है कि अब वो फैसला करेंगे कि ब्रैडबर्न और मिकी आर्थर कंटिन्यू करेंगे कि नहीं। काफी इंटरेस्टिंग, आपको इसके बाद भी बात बताता हूं। लेकिन वो मिसबाउल हक जो अभी पीछे बत्तीस लाख रुपए में काम कर रहे थे, अब ऐसा क्या हो गया एक डेढ़ साल में वो कह रहे हैं कि मैं फ्री काम करूंगा। मैं उनकी उनकी नीयत के ऊपर कोई डाउट नहीं कर रहा, लेकिन चीजें मैच नहीं होती। Pakistan में रहने के लिए आप फ्री काम नहीं करते, डेफिनेटली कोई ना कोई पर्क्स होते हैं जो चेयरमैन वगैरह को मिलते हैं या चेयरमैन आगे इन Cricket कमेटीज वालों को देते हैं। खैर एनीवेज, ये वही मिसबाउल हक हैं जिन्होंने अपने दौर में आते साथ ही मिकी आर्थर को फारिग किया था। अब इतना कमजोर आपका चेयरमैन है Zaka ashraf, जिन्होंने सारा कंट्रोल मिसबा के हाथ में दे दिया। चेयरमैन का क्या काम है, you need to understand. जो चेयरमैन लेवल का बंदा है वो एडमिनिस्ट्रेशन का बंदा है, उसका काम है बैठ के स्ट्रेटेजी बनाना और लोगों को ठीक सीट पे बिठाना कि आप इस सीट पे बैठेंगे, आप इस सीट पे बैठेंगे। चेयरमैन का काम है दस्तखत करना, बड़े लेवल पे डिसीजन लेना। जब आपने सारे बड़े लेवल के डिसीजन मिसबा के हाथ में दे दिए हैं, फिर मिसबा को ही चेयरमैन बना दें। जब आप पीसीबी चेयरमैन इंटरव्यू में क्या कहते हैं कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि Pakistan टीम का कोच गोरा हो या लोकल हो, अभी Pakistan कोचेस की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, आपकी टीम जीत रही है, लेकिन फैसला मिसबाउल हक करेंगे। जब टीम जीत रही है, जब टीम अच्छा कर रही है, तो फैसला मिसबाउल हक क्यों करेंगे? चेयरमैन मिसबाउल हक है या आप हैं? चीफ सेलेक्टर की कारकर्दगी से हम खुश हैं, परफॉर्मेंस से हम खुश हैं, टीम जीत रही है, लेकिन फैसला मिसबाउल हक करेंगे। जो उनकी आएंगी ना आगे से तहफ़्फ़ुज़ात, लाइनें, जो भी वो अपनी सजेशंस देंगे, फैसला वो होगा। क्यों फिर आप आप क्यों चेयरमैन बने हैं? आपने एक बना बनाया सिस्टम जो एशिया कप की चल रही थी, वर्ल्ड कप की हाइप चल रही थी, NajamSethi अच्छा काम कर रहे थे। अब you need to understand कि Pakistan का जो सिस्टम है पीसीबी चेयरमैन बनाने का, वो पैटर्न इन चीफ बनाता है, यानी जो मुल्क की गवर्नमेंट है, जैसे अभी शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट है, वो डिसाइड करते हैं अनफॉर्चुनेटली कि इस मुल्क में Cricket बोर्ड का चेयरमैन कौन होगा। रमीज राजा का आना भी गलत था, प्रोसेस की बात कर रहा हूं, उनका जाना भी गलत था। NajamSethi का आना भी गलत था, NajamSethi का जाना भी गलत था। Zaka ashraf का आना भी गलत है और इनका जाना भी गलत है। सिस्टम बेकार है, सिस्टम खोखला है। जब तक गवर्नमेंट नहीं निकलेगी, पैटर्न इन चीफ का रूल नहीं निकलेगा Pakistan Cricket से, आपकी Cricket में अनसस्टेनेबिलिटी रहेगी। दुनिया का कोई भी बड़ा कोच, दिग्गज कोच, बड़ा नाम ले लें आप कोई भी, वो Pakistan में आके कोचिंग नहीं करना चाहता। क्यों नहीं करना चाहता? उसको पता है इनकी तो गवर्नमेंट ही मतलब हमें कभी भी हिला सकती है। अभी मिकी आर्थर सुथरा रह गया ना, मिकी आर्थर ने अपना डर्बी शायर वाला कॉन्ट्रैक्ट नहीं छोड़ा, वहां से भी पैसे ले रहा है, यहां से भी पैसे ले रहा है। आज अगर MisbahUlHaq साहब फैसला करते हैं कि हमने मिकी के साथ कंटिन्यू नहीं करना, तो मिकी वहां से जो पैसे ले रहा है डर्बी शायर से, उसकी जॉब तो सिक्योर है ना। तो असल में समझदार कौन हुआ? असल में समझदार मिकी आर्थर था जिसने अपनी जॉब नहीं छोड़ी। तो जब तक आप ये पैटर्न इन चीफ को नहीं निकालेंगे अपने सिस्टम से, आपकी Cricket की जो भी चेयरमैन है वो अपना टेन्योर पूरा करेगा, तब आपके सस्टेनेबिलिटी आएगी, तब बड़े कोचेज आपके पास आना चाहेंगे। ये एक वाहिद वजह नहीं है, एक और वजह ये भी है कि दुनिया में अब टी ट्वेंटी लीग्स इतनी ज्यादा आ गई हैं कि बड़े कोचेज को जरूरत नहीं है किसी एक स्पेसिफिक टीम के साथ कि वो सारा साल काम करें, वो उससे डबल ट्रिपल पैसा कमा, कमा लेते हैं डिफरेंट लीग्स में जाके। सो, वो इंटरव्यू आप चाहे तो देख सकते हैं, cricket Pakistan सलीम खालिक साहब ने वो इंटरव्यू किया है, लेकिन बड़ा खोखला इंटरव्यू था, बड़ा कमजोर चेयरमैन सामने आया जो चेयरमैन नहीं है, जो बेसिकली एक जिद पूरी करके बैठ गए कि मैं बस चेयरमैन बन गया, लेकिन फैसले सारे MisbahUlHaq करेंगे। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि मिसबाह अपॉइंट तो हो चुके हैं Cricket कमेटी के चेयरमैन, लेकिन पीसीबी ने ऑफिशियली इन्फॉर्म नहीं किया अभी तक किसी को भी। यानी वो मीटिंग्स में आ रहे हैं, कोई प्रेस रिलीज नहीं निकली, कोई अखबार में न्यूज नहीं निकली, कोई न्यूज चैनल में, मतलब कुछ ऑफिशियली जो अनाउंसमेंट होती है ना, ऑफिशियली जो किसी के अपॉइंटमेंट होने के बाद आती है कि यार ये अपॉइंट हो गया है इस फलां सीट पे, वो नहीं निकली और मीटिंग्स हो रही हैं। तो Pakistan Cricket की क्या डायरेक्शन है वो बड़ी अजीब मुझे लग रही है। You never know in Pakistan cricket, but मुझे ये लगता है कि जो पिछले दिनों न्यूज आई थी कि वर्ल्ड कप से पहले कोई चेंज नहीं होगा कोचिंग स्टाफ में, I think direction उसी तरफ जा रही है और यही ठीक भी है। कोई पॉइंट नहीं है कि आप वर्ल्ड कप से पहले, एशिया कप से पहले अपने किसी भी चीज को चेंज करें ना। आपको आपको मतलब अपनी टीम में किसी को भी चेंज नहीं करना, चाहे वो मैनेजर है चाहे वो चीफ सिलेक्टर है, जरूरत नहीं है ना। कोई नया चीफ सिलेक्टर अभी आ जाए, वो ज्यादा से ज्यादा आके क्या कर लेगा। आपकी वर्ल्ड कप की टीम तो फिक्स है, आपके पहले चार बैटर फिक्स नहीं है, इमाम, फखर, बाबर, रिजवान आपके फिक्स नहीं है। इफ्ती कहां से अंदर आ गया, इफ्ती भी बेहतरीन परफॉर्मेंस में। आपने छोटे से छोटी छोटी चीजें टैकल करनी है कि शायद शायद जमान खान शायद चला जाए, शायद एक एक एक्स फैक्टर एहसान उल्लाह, Pakistan की आदत है ना, Pakistan कभी कभी एक एक्स फैक्टर डाल देता है। वो जुनैद खान को डाला 2011 के वर्ल्ड कप में, उसने वार्म अप मैच में तीन आउट किए, लेकिन Pakistan ने उसको नहीं खिलाया। Pakistan के साथ किस्मत अच्छी है कि Pakistan जब कोई एक्स फैक्टर डालता है ना तो वो चल जाता है। उस वक्त काश डाल लेते वो जुनैद खान को, लेकिन बात कहां से कहां चली जाएगी। जैसे 2007 में सुहेल तनवीर एक्स फैक्टर आए तो वो बड़ी तेजी से वो ऊपर चले गए। खैर एनीवेज, तो Pakistan को ये छोटी छोटी चीजें टैकल करनी है कि इमाद वसीम को कैसे आना है, you know Nawaz ने तो जाना ही जाना है ऑब्वियसली। सो छोटी छोटी चीजें, नया चीफ सेलेक्टर आके कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मार लेगा वर्ल्ड कप में, जरूरत नहीं है। सो, बड़ा अजीब इंटरव्यू था। Jay shah के बारे में उन्होंने बड़ी स्टेटमेंट दी कि Jay shah ने पहले तो दावत कबूल की, लेकिन जब उसके बाद उनकी मीडिया के ऊपर से प्रेशर आया, उनके मुल्क में उनके ही लोगों ने उनको फिर उनकी टांगे खींची कि जी आप नहीं ट्रैवल करेंगे Pakistan, तो उन्होंने अपनी स्टेटमेंट वापस ले ली। सो, अब Kon Sacha Kon Jhoota है ये मुझे नहीं पता, because होता ऐसे ही है कि Pakistan की तरफ से स्टेटमेंट आती है और India की तरफ से स्टेटमेंट नहीं आती। सो, जब तक दोनों मुल्कों की तरफ से स्टेटमेंट नहीं आती, आप और मैं कोई नहीं होते ये डिसाइड करने वाले कि कौन ठीक है और कौन गलत है, क्योंकि हमें एक तरफा बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि एक तरफा प्यार की तो ताकत ही कुछ और होती है। सॉरी, वीडियो पसंद आए शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों को टैग कर सकते हैं।